उत्तरप्रदे सरकार के बेहन बेटियों की सुरक्षा को लेकर शुरू किये गए विशेश मिशन शक्ती नारी अभ्यान के तहट बेहन बेटियों की सुरक्षा के साथ ही अब सरकारी विभाग ने एक कदम आगे बढ़कर बेटियों को सुविदा दलाने के लिए एक दवसिय ड्राइविंग लाइसेंस बनवाने का कैम्प लगाया नारी शक्ती मिशन के तहट आज मुरादबाद के परिवन विभाब ने बहन बेटियों के ड्राइविंग लाइसेंस बिना किसी परशानी के सुरक्षित महौल में खासकर 16-18 वर्ष की लड़कियों के लिए बिना गेर वाले दो पईया वाहन के ड्राइविंग लाइसेंस बनवाने के लिए कैम्प लगाया है जहां काफी संख्या में लड़कियां अपने परिजनों के साथ लाइसेंस बनवाने पहुंची बेटियों के साथ उनका लाइसेंस बनवाने साथाई मा का कहना है कि आज उन्हें इस प्रशा विभाग सहीद कई NGO के सहयोग से खास तोर पर पुलिस विभाग और ट्रैफिक के साथ मिलकर एक दिवसी है अभियान के तहर बालिकाओं और महिलाओं के लिए ड्राइविंग लाइसेंस बनवाने का कैम्प लगाया गया है महिलाओं को और बालिकाओं को लैसेंस बनवाने में काफी परशानी होती है इसलिए यह खास तोर से कैम्प लगाया गया है और जरुवत पड़ी तो आगे भी इसी तरह के विशेश कैम्प लगा कर महिलाओं का कार ड्राइविंग लैसेंस बनवाने में सहयोग किया जाएगा इस मौके पर आरार सोनी परवर्तन 26 सिंग चुहान ए आई ट्यो प्रसाशन आदी लोग उबस्तित रहे तो सरकार का बहुत अच्छा कद पहला कदम है यह मिशन शक्ति पर और इससे लेडीज को आगे बढ़ने के लिए लड़कियों को आगे बढ़ने के लिए प्रेड़ना में होती है प्रदेश सरकार द्वाराम अनी मुख्यमंत्री जी ने मिशन शक्ति कारकरम के अंदरगत 26 फरबरी 2021 से लेखे आठ मार्च 2021 तक विभिन विभागों में मिशन शक्ति कारकरम का आयोजन कर वाया है जिसके अंदरगत परिवन विभाग, पुलिस विभाग के सायोग से, ट्राफिक पुलिस के सायोग से, शिक्षा, स्वास, तेवम एंजियों, विभिन एंजियों के सायोग से हम लोग भी अपने विभाग में मिशन शक्ति कारकरम खायोजन कर रहे हैं आज हम लोगों ते विशेश कैम्प लगवाया है जिससे में महिलों को सशक करने के लिए उनको लाइसेंस ड्राइविंग लाइसेंस के लिए आवेदन करवाने का कैम्प है और उनको जिससे जल्दी से जल्दी डेट प्रोवाइड करवा के लाइसेंस अपना वो आके अपना प्रियासरत हो रही है और कर रही है उसी के अंतरगत वो आगे भी हो सकता है ऐसे प्रोग्राम्स चले और जब जब चलेंगे हम लोग उसमें पूर्टे भागी दार रहे हैं दन्यवाद